Hello students, welcome to our YouTube channel Vidyapur education, myself Govind Tiwari. और आज एक इंपॉर्टेंट वीडियो हम आपके सामने लेके आने वाले हैं। ये वीडियो है जो आपको आपको पता है कि ऑनलाइन एग्जाम है, डिप्लोमा की ऑनलाइन एग्जाम गुजरात के अंदर ओवर हो चुकी है और अभी बहुत सारे जो डिप्लोमा स्टूडेंट है वो डिग्री इंजीनियरिंग करने वाले हैं, तो बी या बी टेक। तो इसके regarding है गुजरात में कौन सी कौन सी कॉलेजेस है, उसमें कितनी फीस है, उसमें क्या क्या फैसिलिटीज है, इसके बारे में हम आज ये सेकंड वीडियो होने वाला है। तो फर्स्ट वीडियो है वो आई बटन की लिंक पर है। जो फर्स्ट वीडियो किसके बेस पर था कि ये d2d की जो सिंपल प्रोसेस है एसईपीसी के अंडर में, वो प्रोसेस कैसी होती है, उसके regarding क्या क्या एलिजिबिलिटी है, तो वो फर्स्ट वीडियो है वो आई बटन पर क्लिक करके आप देख लेना। अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो, अगर चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर दिया, बेल आइकन को प्रेस कर दिया, ताकि ऐसी ये, ये जो सीरीज है d2d की जो सीरीज है कि ऑनलाइन प्रोसेस की एडमिशन की सीरीज, वो हम टाइम टू टाइम हम ले, लेके आने वाले। जो थर्ड वीडियो है जो d2d के कॉलेजेस में कौन सा कौन सा कट ऑफ था लास्ट ईयर का, इसके बारे में थर्ड वीडियो होने वाला है। तो इस वीडियो में हम क्या, क्या देखेंगे, तो इस वीडियो के अंदर हम गवर्नमेंट कॉलेजेस की लिस्ट देखेंगे। गवर्नमेंट कॉलेजेस कौन सी कौन सी है, कि उसके अंदर जो फीस है, फीस कौन सी है, कि इसमें सीट इनके सीट इंटेक कौन से बेसिस पर है, कौन कितनी सीट इंटेक है कौन से कोर्सेज में, और उसमें हॉस्टल की डिटेल्स है, हॉस्टल में कौन सी कौन सी फैसिलिटीज है, इसके बारे में हम देखने वाले हैं। पर सेकंड है कि सेल्फ फाइनेंस कॉलेज की लिस्ट है, तो इसके अंदर भी हम वही देखने वाले कि सीट इंटेक कितनी है, फीस कितनी है, हॉस्टल की डिटेल कितनी है, और उसकी जो फीस है तो इसके बारे में हम थोड़ा इंपॉर्टेंट सजेशन डिस्कशन भी करेंगे, क्योंकि जो फीस अंदर दिखाते हैं वो अलग होती है और जो वहाँ पे एडमिशन होता है वो सीट वो अलग होती है। तो इसके बारे में भी हम थोड़ा आपको सजेशन करेंगे, थोड़ा आपको गाइड करेंगे। बाद में है ग्रांट इन एड और ट्रिपल पी इंस्टीट्यूट कॉलेजेस। मैं आपको बता दूं कि इसमें टोटल लिस्ट के अंदर चार कॉलेजेस, चार टाइप के कॉलेजेस है। सबसे पहले तो गवर्नमेंट कॉलेजेस है, बाद में सेल्फ फाइनेंस, आप जो प्राइवेट कॉलेजेस बोलते हैं वो कॉलेजेस, फिर है grant in aid. Grant in aid means what कि ऐसी संस्था है जो उसके बेस के उसके अंडर में कॉलेजेस चल, कॉलेज चलती है, जो वो उसकी जो फीस है वो प्राइवेट कॉलेजेस के regarding मतलब कि उत, उतके उतने जितनी होती है, लेकिन वो उनको ग्रांटेड एड बोल, बोला जाता है, और कॉलेज की मतलब कि उसकी जो वैल्यू है, उसकी जो डिमांड है वो भी ज़्यादा हाई होती है। बाद में है triple P institute. Triple P institute है ट्रिपल पी मॉडल के बेस ऊपर चला जाता है। इसकी जो फीस है जो प्राइवेट कॉलेजेस के समांतर मतलब कि उसके जितनी होती है लेकिन उससे ज़्यादा नहीं, उससे थोड़ी कम होती है। तो ट्रिपल पी इंस्टीट्यूट है तो वो पब्लिक पार्टनरशिप के बेस पर मतलब कि वो चलाया जाता है। तो इसकी जो ऑल डिटेल है सब, फीस कितनी है, हॉस्टल की डिटेल, वो आज हम वीडियो में देखने वाले हैं। तो चलिए अभी हम स्क्रीन पे चलते हैं। हमारे पास एक जो लिस्ट है वो लिस्ट मैं आपको बताता हूं। तो चलिए आप स्क्रीन पर चलते हैं।
तो स्टूडेंट ये हम अपनी मोबाइल स्क्रीन पर आ चुके हैं। आपके सामने यहाँ पे लिखा हुआ है PROVISIONAL LIST OF DEGREE ENGINEERING INSTITUTE FOR DIPLOMA TO DEGREE ADMISSION YEAR 2020 21। अभी ये जो लिस्ट है ये पिछले साल का है, लेकिन इस साल में भी इतनी जो सीट है इतनी सीट ही रहेगी, जितना इतना बहुत फ़र्क नहीं रहेगा। तो हम यही लिस्ट लेके आए, इस साल का जो लिस्ट है अभी तक आया नहीं है। तो सबसे पहले यहाँ पे लिस्ट में है doctor S S Gandhi government engineering college, यानी कि जो जी सी सूरत कॉलेज है इसके बारे में है। तो सबसे पहले तो गवर्नमेंट कॉलेजेस आएगी, बाद में प्राइवेट कॉलेजेस आएगी। तो सबसे, सबसे पहले देखिए यहाँ पे सिविल इंजीनियरिंग में उन्नीस सीट है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में बीस है, इसी में इक्कीस है, ये सब सीट आपको दिख रही है। ये और कोर्सेज कौन से कौन से है तो ये आपको इसमें सब में दिख रहे हैं। और सबसे सबसे पहले यहाँ पे दिखा है डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, सूरत में है ये कॉलेज। और यहाँ पे इसका कॉन्टैक्ट नंबर भी दिया हुआ है, इसका वेबसाइट भी दिया है। तो वेबसाइट पे जाके सब कॉलेजेस का वेबसाइट है, आपको चेक करना है, जिसमें आपको एडमिशन लेने के इंटरेस्ट हो तो उसका वेबसाइट पर जाओ, उसका डिटेल चेक करो, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अभी आप में इसमें देखिए कि फैसिलिटी अवेलेबल है, तो फैसिलिटी कौन सी अवेलेबल है, बॉयज़ हॉस्टल भी है और गर्ल्स गर्ल्स हॉस्टल भी है यहाँ पे, और मेस भी है कि यहाँ पे जो कैंटीन यूज़ होता है, जो मेस है तो बच्चों के खाने पीने के लिए वो मेस भी यहाँ पे अवेलेबल है। और फीस है तो फीस कौन सी है, वो फीस यहाँ पे पंद्रह सौ है for boys nil for girls के पंद्रह सौ है, वो बॉयज़ के लिए है। और गर्ल्स के लिए उसको फीस पे नहीं करना है। गवर्नमेंट हॉस्पिटल, गवर्नमेंट ये कॉलेजेस है तो इसके अंदर बॉयज़ के अंदर पंद्रह सौ फीस है, और इसके अंदर जो गर्ल्स के है तो गर्ल्स के फीस इसमें पे करना नहीं है। तो ये जो फीस है ये पूरे ईयर का है फीस। और मैं आपको बता दूं कि ये जो अपने जो फीस है ये अभी दो हज़ार उन्नीस का है, दो हज़ार उन्नीस और दो हज़ार बीस का है। तो अभी इसमें जो फीस है तो फीस में चेंजेस भी हो सकता है। तो मैं आपको ये नहीं कहूँगा कि गवर्नमेंट और प्राइवेट हॉस्पिटल, प्राइवेट अपने जो कॉलेज है तो सब में जो फीस है वो फीस सेम रहेगी अभी इस साल भी, तो फीस चेंजेस भी हो सकता है। तो बाद में सेकंड कॉलेज है तो गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज भरूच है। तो भरूच के अंदर देखो केमिकल इंजीनियरिंग सोलह सीट है, सिविल इंजीनियरिंग उन्नीस सीट है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग थर्टी सेवन सीट है। तो ये सब सीट है, तो इसके अंदर टोटल सीट दिखाई गई है। तो आप इसके हिसाब से आप जो भी चॉइस फिलिंग करो तो पहले ये सीट चेक करो कि किसमें कितनी सीट है, तो किसमें आपका नंबर लग सकता है, इसके हिसाब से आप चॉइस फिलिंग कर सकते हो। तो इसके अंदर भी वेबसाइट दी गई है, तो वेबसाइट वेबसाइट पर जाके आप डिटेल चेक कर सकते हैं। भरूच है तो भरूच हॉस्टल है, इसमें गर्ल्स हॉस्टल है, लेकिन यहाँ पे मेस नहीं है। देखा आपने, इसमें जो जी सी सूरत है इसमें मेस है, इसमें गर्ल्स हॉस्टल बॉयज़ हॉस्टल में मेस नहीं है, यानी कि मेस नहीं होगा तो आपको कहीं पे बाहर जाके आपको खाना खाना पड़ेगा। इसमें भी फीस सेम ही है। बाद में आएगा भावनगर, तो भावनगर के अंदर ये जो फैसिलिटीज़ है, जो फैसिलिटीज़ जो सूरत के अंदर थी वैसी सेम है। बाद में भुज है तो भुज के अंदर भी फैसिलिटी सेम है, लेकिन इसमें जो सीट है तो सीट बहुत ज़्यादा है। देखिए इसमें जो माइनिंग इंजीनियरिंग है तो इसमें ऊपर के जो तीनों जो कोर्स कॉलेजेस थी उसके अंदर माइनिंग इंजीनियरिंग नहीं है, लेकिन इसके अंदर है। तो ये भुज का हुआ। बाद में आया दाहोद, तो दाहोद के अंदर भी सीट आपको दी गई है, लेकिन सिविल इंजीनियरिंग की देखो एक सौ नौ सीट है। मतलब कि ये जो सीट आती है ये सीट किसके बेस पर आती है, ये सीट भी चेंजेस होगी इस साल। यहाँ पे सीट है एक सौ नौ सीट आपको दिखाई गई है एक सौ नौ सिविल इंजीनियरिंग में, तो हर बार इतनी नहीं होती, इस साल कम भी हो सकती है और ज़्यादा भी हो सकती है। ये किसके बेसिस पर है, ये D to D, D to D की जो सीट है, मान लो कि अभी जो रेगुलर आपको मतलब कि बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग चल रहा है, डिग्री इंजीनियरिंग, तो डिग्री इंजीनियरिंग में फर्स्ट ईयर फर्स्ट ईयर में अगर फर्स्ट सेम और सेकंड सेम में एडमिशन कम हुए तो उसकी जो सीट उस कॉलेज की सीट खाली रहेगी, तो वो थर्ड सेम में डी टू डी वालों को लेंगे तो वो जो सीट है वो खाली रहेगी, वो इस सीट में इस लिस्ट में दिखाया गया है। ओके, तो इसमें जो है वो भी सेम डिटेल है। बाद में गांधीनगर में आए तो गांधीनगर के अंदर भी ये आपको दिखाई गई है। अभी मैं आप, आपको मैं बता दूं कि ये जो ये कोर्सेस है, ये कोर्सेस इस साल तो इतने चेंजेस नहीं होंगे, लेकिन इसमें सीट है तो इस साल सीट कम भी हो सकती है, बढ़ भी हो सकती है। लेकिन ये प्रोविजनल मैट्रिक में ये जो सीट वेकेंट सीट का लिस्ट है अभी तक आया नहीं है। आएगा तो सबसे पहले अपन हम अपने ये जो चैनल है चैनल पे लेके आएंगे कितनी आ, कितनी सीट है और इस, इसकी फ़ीस कितनी, अपडेटेड फीस कितनी है। बाद में हम आगे जाए तो गांधीनगर है, तो गांधीनगर के अंदर बायोमेडिकल इंजीनियरिंग है, कंप्यूटर इंजीनियरिंग है, ईसी है, IT है, IT IC है और मेटलर्जी है। तो बाद में इसमें देखो मैथ्स नहीं है, बॉयज़ हॉस्टल भी है, गर्ल्स हॉस्टल भी है। गोधरा में जाएंगे तो गोधरा के अंदर से गोधरा के अंदर उसका डिस्ट्रिक्ट पंचमहाल है, उसमें बॉयज़ हॉस्टल है लेकिन गर्ल्स हॉस्टल नहीं है, ये याद रखना, गर्ल्स के लिए हॉस्टल नहीं है वहाँ पे, और मैथ्स है तो वहाँ पे गर्ल्स हॉस्टल नहीं है तो वहाँ पे गर्ल्स कैसे रहते होंगे इसके बारे में भी आप जांच कर सकते हैं। वहाँ पे गर्ल्स को पास के जो भी रेसिडेंशियल एरिया है वहाँ पे वो रेंट पे लेके भी रह सकते हैं। बाद में मोडासा है तो मोडासा के अंदर देखिए कि इसके अंदर ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग है और IT engineering है जो अभी जो ट्रेंड पे चल रहा है, मैकेनिकल इंजीनियरिंग है, मतलब इसके अंदर बॉयज़ हॉस्टल है और लेकिन मेस है, लेकिन गर्ल्स हॉस्टल यहाँ पे नहीं है, ध्यान रखा, ये आपको पता होना चाहिए। बाद में आगे जाए तो गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज पालनपुर है, तो इसके अंदर आप देखिए कि boys hostel, girls hostel, mess भी है और फीस भी सेम है। आगे हम जाए तो ये सब आपको डिटेल मैंने आपको बता दी, तो ये डिटेल आप चेक कर सकते हैं। ये जो लिस्ट है ये लिस्ट मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे आपको लिस्ट में दे दूंगा, तो आप डाउनलोड करके आप टाइम टू टाइम ये सेव करके आप चेक कर सकते हैं कि किसमें कौन सी कॉलेजेस में कौन सा कोर्स है। तो आपके घर के जो पास में है उसका जो चॉइस फिलिंग में आप वो डाल सकते हैं कि जिसकी पर जिसकी कंडीशन अभी मान लो फाइनेंशियल कंडीशन ठीक नहीं तो गवर्नमेंट हॉस्पिटल गवर्नमेंट कॉलेजेस में भी आप ले सकते हैं एडमिशन, बाद में प्राइवेट कॉलेजेस चॉइस फिलिंग में डाल सकते हैं। फिर हम आगे जाए, ये गवर्नमेंट कॉलेज का लिस्ट हुआ, इसमें ये कॉलेज हमारा जो बेस्ट कॉलेज है LD college of engineering Ahmedabad है। तो इसके अंदर जो भी वेकेंट सीट है आपको दिख रही है कि इसके अंदर बहुत सारे कोर्सेस है, तो आप आपके सामने ये लिस्ट दिख रहा है। तो ये boys hostel, girls hostel, mess भी है और अहमदाबाद में ये लोकेशन है, अच्छा लोकेशन। बाद में एल ई सी मोर भी है, शांतिलाल शाह है जो भावनगर में है। फिर आगे हम जाएंगे तो विश्वकर्मा गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज है चांदखेड़ा में है, कि ये ये जो चांदखेड़ा में जो कॉलेज है विश्वकर्मा कॉलेज, यहाँ पे अपना जो GTU है, जो GTU यहाँ पे अभी बेस है, तो ये अहमदाबाद में है। तो यहाँ तक जो कॉलेजेस थी, जो गवर्नमेंट कॉलेजेस थी। बाद में हम देखें तो provisional list of grant in aid, यानी कि ऐसी कॉलेजेस जो गवर्नमेंट के अंडर में नहीं चलती लेकिन वो संस्था के अंडर में चलती हैं, उनकी अलग संस्था है कि जो उन्होंने कॉलेज ओपन किए हुए, उसमें जो फीस होती है वो फीस भी गवर्नमेंट की जितनी होती है, तो वो भी बहुत उसका जो बहुत स्कोप है उसका भी बहुत डिमांड है। जैसे ये BVM है तो BVM बहुत अच्छी कॉलेज है, अच्छी अच्छी कॉलेज है, जो इसके अंदर भी सेम टू सेम यही सीट यानी कि सीट है और जो भी फैसिलिटीज़ है यही यही सेम सेम फैसिलिटीज़ है जो ऊपर फैसिलिटी थी।
बाद में हम आगे जाएँ तो faculty of faculty of technology M S U M S U college भी बहुत अच्छी कॉलेज है तो गवर्नमेंट के लिए। तो इसके अंदर भी बहुत सारे ऐसे कोर्सेज हैं जो दूसरे कॉलेजेस में नहीं है, जैसे कि टेक्सटाइल इंजीनियरिंग है, टेक्सटाइल प्रोसेसिंग है, टेक्सटाइल टेक्नोलॉजी है और वाटर मैनेजमेंट है। तो ये सब कोर्सेस है तो दूसरी कॉलेजेस में नहीं है। तो आगे हम जाएँ तो फैकल्टी ऑफ टेक्नोलॉजी है, डी डी यू नडियाद है, तो ये भी गवर्नमेंट कॉलेज है, अच्छी कॉलेज है, तो इसके भी आप देख सकते हैं। इसमें भी फीस सेम ही रहेगी जो भी गवर्नमेंट कॉलेज में है वही। रक्षा शक्ति यूनिवर्सिटी है, ये जो कॉलेज, ये कॉलेज है, ये कॉलेज अभी नहीं ओपन हुई हुई है तो और इसके अंदर खाली ओनली एक ही कोर्स है, जैसे computer science and engineering with special specialization in cyber security. ये जो कोर्स है ना, ये मतलब कि ये बहुत ही अच्छा है कि अभी आपको पता है कि जो डिजिटल, डिजिटल का मार्केटिंग का अभी ज़माना है, तो साइबर सिक्योरिटी के बेस ऊपर बहुत ज़्यादा स्कोप है, तो ये, ये भी बहुत अच्छा कोर्स है। बाद में आगे हम जाएँ कि इसके अंदर भी सेम फैसिलिटी। अभी triple P degree engineering institute की हम बात करें, मैंने आपको बताया था कि ये प्राइवेट कॉलेजेस के नहीं है, लेकिन प्राइवेट कॉलेजेस जितनी इसमें फ़ीस होती है तो इसके अंदर G I D C engineering college है जो नवसारी में है, तो इसके अंदर ये कोर्सेस है और इसमें मेस है, लेकिन इसमें हॉस्टल की फैसिलिटी नहीं है, कोई भी हॉस्टल की फैसिलिटी, सिर्फ मेस है। इसकी फ़ीस देखो सिक्सटी एट थाउजेंड है, अड़सठ हज़ार। और Gujarat power engineering and research institute ये कहाँ पे है, ये मेहसाणा में है, तो मेहसाणा में ये कॉलेज है, तो इसकी, इसके अंदर मेस की फैसिलिटी है और ट्रांसपोर्टेशन की फैसिलिटी है, यानी कि इसकी बस है, लेकिन इसमें बॉयज़ हॉस्टल या गर्ल्स हॉस्टल की फैसिलिटी नहीं है। इसमें फीस पर ईयर चालीस हज़ार फीस है, जो देख, देखे जाए तो ये प्राइवेट कॉलेज से थोड़ी कम है। फिर आगे हम जाएंगे तो यहाँ से लिस्ट स्टार्ट होता है हमारा प्राइवेट कॉलेजेस का है, तो आप वीडियो एंड तक जरूर देखना, ताकि बीच में जो भी मैं आपको सजेशन करूँ तो आपके बहुत ही काम आएगा। ये A D Patel institute of technology, हम जैसे जैसे कॉलेज जाएंगे वैसे वैसे इसकी मतलब कि डिपेंड्स ऑन इसकी फैसिलिटीज़ बताएंगे, इसके अच्छे गुण बताएंगे, बुरे बुरे भी बताएंगे। तो A D Patel institute of technology ये कहाँ पे है, ये आनंद में है, तो ये कॉलेज भी अच्छी है और इसके अंदर सब फैसिलिटी है, बॉयज़ है, गर्ल्स हॉस्टल है, मेस है, ट्रांसपोर्टेशन है, लेकिन इसकी जो फीस है, ये फीस है, फीस ज़्यादा है इसकी, एक लाख छः हज़ार जितनी फीस है। Adani institute of infrastructure and engineering है, तो ये जो कॉलेजेस है बहुत ही अच्छी कॉलेज है। अदानी इंस्टीट्यूट है, ये, ये कॉलेजेस के अंदर मैं आपको बता दूं, ये कॉलेजेस के अंदर बीई भी होता है और इसके बाद मास्टर भी होता है। तो इसकी जो फीस है, फीस ज़्यादा है, एक लाख पैंसठ हज़ार फीस है पर ईयर की, लेकिन इस कॉलेजेस के अंदर ये बेनिफिट्स है कि इस कॉलेजेस, ये कॉलेज के बाद आप, आपको प्लेसमेंट की ज़्यादा ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ ज़्यादा रहती है। ये Adani institute of infrastructure and engineering जितनी गवर्नमेंट के अंदर फैसिलिटी नहीं रहती है प्लेसमेंट की, इतनी फैसिलिटी इस कॉलेज के अंदर रहती है। तो इसके अंदर जो कोर्स है इसका सिविल एंड इंफ्रास्ट्रक्चर इंजीनियरिंग है, बहुत ही अच्छा कोर्स है, इक्कीस सीट है इसके अंदर। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग है, ट्वेंटी नाइन सीट है। फिर इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी जो चौदह सीट है। तो इसमें आप, मैं ये बोलना चाहूँगा कि आनंद ये अहमदाबाद में है, तो ये इसके अंदर आप कोर्स करेंगे तो इसकी, इसकी खुद की कंपनी है, तो वो आपको प्लेसमेंट के थ्रू आपको लेके जाएंगे जॉब पर। फिर है Aditya silver rock institute of technology है, ये अहमदाबाद में कॉलेज है, ये भी बहुत ही अच्छी कॉलेजेस है कि इसके अंदर जो फीस है सिक्सटी थ्री थाउजेंड फीस है।
अहमदाबाद इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है, तो इसके अंदर ये भी अहमदाबाद में है, इसकी सेवेंटी वन थाउजेंड फीस है। फिर हम आगे जाएँ तो अल्फा कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग है अहमदाबाद में, अभी अहमदाबाद की सब कॉलेज अभी आ रहे हैं, सिक्सटी थ्री थाउजेंड है। अमीराज है जो उसका forty nine, forty nine five hundred fees है। अपोलो इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है, ये भी अच्छी कॉलेज है, इसके अंदर जो फैसिलिटीज़ है वो आपकी बताई गई है, फिर सब फैसिलिटीज़ है। सिक्सटी वन थाउजेंड फीस है इसके अंदर। आर्क आर्कडेक्टा इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, ये नए नए कॉलेज अभी स्टार्ट हुए है पिछले साल से, साबरकांठा में है, तो इस, इसकी फ़ीस भी यहाँ बताई गई है। फिर औरम इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है राजकोट में है, बी एच गर्दी यहाँ पे कॉलेजेस है। फिर Babariya institute of technology, Babariya institute of technology है वो भी अच्छी कॉलेज है, इसके अंदर भी प्लेसमेंट के regarding है, आपको प्लेसमेंट मिल सकता है। तो मैं सबसे पहले तो मैं आपको प्राइवेट कॉलेजेस में आपको मैंने सजेस्ट किया, सबसे पहले मैंने अदानी सजेस्ट किया था आपको अदानी, और बाद में मैं आपको ये बाबरिया कॉलेज में आपको सजेस्ट करूँगा। और ये जो A D Patel institute of technology है ये भी अच्छी कॉलेज है प्राइवेट के अंदर। इसमें जो फीस ज़्यादा इसलिए क्योंकि इसके अंदर इसका जो प्लेसमेंट है, जो प्लेसमेंट आता है और इसमें जो फैसिलिटीज़ है वो फैसिलिटी बहुत ही अच्छी है। इसकी फ़ीस है एक लाख बारह हज़ार जितनी फ़ीस है। फिर बालाजी इंजीनियरिंग कॉलेज है जो जूनागढ़ में है। फिर भगवान अरिहंत इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है वो भी सूरत में है, इसके इसके अंदर भी सब फैसिलिटीज़ है। और Bhagwan Mahavir college of engineering technology है, इसमें भी सब फैसिलिटीज़ है, सूरत में है ये भी। बिरला विश्वकर्मा महाविद्यालय है, तो ये बी वी एम है, तो ये आनंद में है, ये सेल्फ फाइनेंस है। ऊपर जो फीस थी वो प्राइवेट कॉलेज की बी एम उसमें भी थी, और इसके अंदर ये भी अच्छी कॉलेज है, इसके अंदर फीस है एक लाख इकतीस हज़ार फीस है पर ईयर की। बाद में हम आगे जाए तो सिक्के पिठावाला जो सूरत में इसकी एटी एट थाउजेंड फीस है। फिर central institute of plastic engineering and technology Ahmedabad में, ये भी प्लास्टिक इंजीनियरिंग के लिए अच्छी अच्छी कॉलेजेस है, सिक्सटी फाइव थाउजेंड है। D A degree engineering and technology जो खेड़ा में है, इसके अंदर सिर्फ ट्रांसपोर्टेशन की फैसिलिटीज़ है, फिफ्टी नाइन थाउजेंड फीस है। और दर्शन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है राजकोट में है। Jivraj Mehta institute of technology जो आनंद में है। फिर सुभाष टेक्निकल कैंपस है जो जूनागढ़ में है। फिर गोडानिया कॉलेज है, ये अपने पोरबंदर में है। इंजीनियरिंग कॉलेज टुआ है। तो हम आगे जाएंगे तो जो भी अच्छी कॉलेज है तो इसके बारे में मैं आपको अभी बताता बताता हूँ शॉर्ट में। G H Patel college of engineering technology ये कॉलेज है, ये भी अच्छी कॉलेज है, प्लेसमेंट के regarding है और सब फैसिलिटी के regarding है, आनंद में है ये। फिर गांधीनगर इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है, ये भी अच्छी कॉलेज है। और हम आगे जाएँ तो ग्रो ग्रो मोर फाउंडेशन है, ज्ञान मंजरी इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है, हसमुख गोस्वामी है, H J D institute of technology है। तो हम आगे जाएँ institute of technology and management university technology campus है। आगे हम जाए तो इफ्को वाला इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग है आनंद में है। के जे इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है वडोदरा में है, कलोल है गांधीनगर में है। कंकेश्वरी देवी है आनंद में है। नॉलेज इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है वो भी आनंद में है। L J institute of technology है वो भी अहमदाबाद में है, ये भी अच्छी कॉलेज है, लेकिन प्लेसमेंट के regarding है तो अभी मैंने जो भी आपको प्लेसमेंट के regarding ऊपर जितने भी कॉलेज बोले थे उसमें मतलब कि उसमें हंड्रेड परसेंट मतलब कि नाइन्टी टू हंड्रेड परसेंट है उसमें प्लेसमेंट आते ही है।
और हम आगे जाए तो लालजी भाई है और लक्ष्मी इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है वलसाड़ में है, एम के कॉलेज है वो पाटन में है, फिर मधुबेन है भानुभाई पटेल है जो आनंद में है, महात्मा गांधी इंस्टीट्यूट है वो नवसारी में है, Mahavir Swami college of engineering technology वो सूरत में है, उसमें भी सब फैसिलिटीज़ है, मारवाड़ी एजुकेशन फाउंडेशन वो राजकोट में है। फिर ये मारवाड़ी की जो सेकंड कॉलेज है कि पीजी स्टडीज़ है, जो पीजी के अंडर भी उनका टाइप है होता है, तो इसके अंदर अभी डिटेल अभी मेंशन नहीं हुई क्योंकि ये पिछले साल ही अभी इन हुई है। पिछले साल ये पिछले साल का जो लिस्ट है इसके अंदर अभी नया साल का लिस्ट आएगा, इसके अंदर सभी डिटेल मेंशन की गई होगी। फिर मर्चेंट इंजीनियरिंग कॉलेज है जो भी मेहसाणा में है। फिर Narnarayan Shastri institute of technology Ahmedabad में है। फिर नियोटेक इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है वडोदरा में है। नोबल नोबल कॉलेज है जूनागढ़, ओम इंजीनियरिंग जूनागढ़, ओम इंस्टीट्यूट है पंचमहाल, पैसिफिक स्कूल है सूरत में है, प्राइम से नवसारी है, आर एन जी पटेल है सूरत में है, S P S P V Patel है जो मेहसाणा में है, एस एस अग्रवाल नवसारी, साल कॉलेज है वो अहमदाबाद में है, साल वापस है इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी इंस्टीट्यूट है अहमदाबाद में, साल वापस है जो अहमदाबाद में है, समर्थ कॉलेज है साबरकांठा में, संजय भाई राजगुरु है जो राजकोट में है, Sardar Patel college of engineering Anand में है, ये भी अच्छी कॉलेज है। बाद में Sardar Vallabh Bhai Patel institute of technology S U I T ये भी आनंद में है, ये भी अच्छी कॉलेज है। फिर Sarvajanik college of engineering technology Surat में है। फिर हम आगे जाएंगे तो शंकर सिंह वाघेला बापू इंस्टीट्यूट है वो गांधीनगर में है। ये स्वामी श्री स्वामी आत्मानंद सरस्वती है वो सूरत में। इसमें कोई फैसिलिटी यहाँ पर बताई गई नहीं है। Shri Swaminarayan institute of technology Bhat Gandhinagar में है। J M Savva institute of engineering and technology Botad. बाद में राजकोट का है सदविद्या मंडल भरूच में है। श्री सत्संगी ये भी मेहसाणा में है। सीताराम नारायण जी भाई पटेल छे श्री सीताराम नारायण जी पटेल इंस्टीट्यूट सूरत में है। श्रॉफ है S R rotary institute Bharuch में। इसकी बहुत अच्छी खास बात है, ये कॉलेज है बहुत अच्छी है। किसके लिए अच्छी है? जो भी chemical engineering and chemical technology है। मैं आपको बता रहा हूँ स्टूडेंट, जो भी केमिकल में जिसने डिप्लोमा किया है वो ये कॉलेज पहले सिलेक्ट करोगे तो बहुत अच्छा रहेगा। ये S R rotary institute of chemical technology है, तो ये special chemical engineering and chemical technology student के लिए इसमें आपको हंड्रेड परसेंट है प्लेसमेंट मिल जाएगा। ये आप बी बी तो आप ओवर ओवर करोगे तो आपको ये कॉलेज वाले ही आपको प्लेसमेंट देंगे। आप जैसे जिसके मार्क्स के बेस पर जैसे आप ओवर करोगे, जैसे आप टाइम टू टाइम एग्जाम दोगे, उसके बाद आपके ओवर होने के बाद ये यही आपको प्लेसमेंट दे देगा। इसमें सब फैसिलिटीज़ है। इसमें देखो, इसमें फीस है जो नाइन्टी नाइन थाउजेंड है, जो एक लाख के आसपास है, लेकिन आपको प्लेसमेंट मिल जाएगा। सिग्मा इंस्टीट्यूट है जो वडोदरा में है, सिल्वर ओक है जो अहमदाबाद में है, S R Patel engineering college है जो मेहसाणा में है, शांता शांताबेन हरिभाई गजरा है जो अमरेली में है। फिर हम आगे जाए तो स्वामीनारायण कॉलेज है गांधीनगर है, टाटवा अरवली में है, तो ये भी राजकोट है। हम आगे जाए तो यहाँ पे हम नेक्स्ट है PROVISIONAL LIST of self finance degree engineering institute affiliate to private university. तो ये जो है तो ये, ये सेल्फ फाइनेंस कॉलेज है, लेकिन ये क्या है कि ये प्राइवेट कॉलेजेस के साथ एफिलिएट है, तो ये प्राइवेट यूनिवर्सिटी है। ऊपर जितनी भी थी ये GTU के अंडर में हमने आपको बताई थी। ये है जो प्राइवेट यूनिवर्सिटी के, इनकी जो एग्ज़ाम है तो वो एग्ज़ाम GTU के बेस पर नहीं होती है, ये खुद के बेस पर एग्ज़ाम होती है। सी यू सा कॉलेज है, इसकी भी फीस सेवेंटी फाइव थाउजेंड है। Chandubhai Patel institute of technology है, ये आनंद में है। फिर छोटू भाई गोपाल भाई पटेल इंस्टीट्यूट है, सूरत, सूरत में है। Department of engineering physics science institute of advance research Gandhinagar है, गांधीनगर में है, ये भी कॉलेज अच्छी है। Devang Patel institute of advance technology and research है, आनंद है। फैकल्टी ऑफ टेक्नोलॉजी आत्मीय यूनिवर्सिटी है तो राजकोट है, ये सब खुद की यूनिवर्सिटी है। फिर हम धर्म सिंह देसाई यूनिवर्सिटी है, खेड़ा में है। गणपति यूनिवर्सिटी है, मेहसाणा में है। हंसाबा कॉलेज है तो पाटन में है। इंदिरासिल यूनिवर्सिटी है तो मेहसाणा में है। इंडस है Gandhinagar. Institute of technology Nirma university, university Ahmedabad में। अभी निरमा यूनिवर्सिटी की हम बात करें तो निरमा यूनिवर्सिटी भी अच्छी कॉलेज है। ये कॉलेज, कॉलेज है तो इसके अंडर भी प्लेसमेंट के regarding अच्छी फैसिलिटीज, प्लेसमेंट भी आपको मिलता है। I T, I T M vocational university है वो वडोदरा में है। एल डी आर पी है जो गांधीनगर है, Marwari Rajkot. P P Somani school of engineering है सूरत में है। पंडित दीन दयाल पेट्रोलियम यूनिवर्सिटी है गांधीनगर में। इसकी देखो फीस कितनी है, दो लाख चौंतीस हज़ार फीस है। लेकिन पंडित दीन दयाल पेट्रोलियम यूनिवर्सिटी है तो इसके regarding आप कोर्स करोगे, इसके, इसके अंदर भी प्लेसमेंट की हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है। बाद में पार, Parul institute of engineering and technology Vadodara में है। पारुल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी वो भी वडोदरा में, दो दो तीन तीन नाम रखा हुआ है, दो मतलब कि उनकी दूसरी कॉलेज भी है। आर के यूनिवर्सिटी है जो राजकोट में है, संकलचंद पटेल है जो मेहसाणा। फिर school of engineering applied science है अहमदाबाद में है। हम आगे जाएँ तो हम अभी जो मेन मेन है जो जिसका इंपॉर्टेंस है वो हम दिखाते हैं। गणपत यूनिवर्सिटी मेहसाणा में, फिर विद्युत सोमनी इंस्टीट्यूट है वो गांधीनगर। तो ये जो कॉलेजेस थी तो कॉलेजेस के regarding मैंने आपको सब बता दी। इसमें जो सीट है और फीस है तो ये अभी मतलब कि ये 2020 की 20 का लिस्ट के हिसाब से है और इसके अंदर कॉलेज ऐड भी हो सकती है, कॉलेज निकल भी सकती है, लेकिन ज़्यादातर चेंजेस नहीं होगा। इसमें सीट में ज़्यादातर चेंजेस हो सकता है और फीस में थोड़ा बहुत चेंजेस हो सकता है। तो फीस के regarding मैं आपको बता दूँ कि बहुत सारी ऐसे कॉलेजेस हैं जिसमें इसमें फ़ीस ज़्यादा दिखाई गई है, लेकिन वो एफ आर सी के, एफ आर सी के ऊपर होती है। मतलब कि इसमें बताई गई है, मान लो किसी के साठ हज़ार बताई गई है, किसी में पैंसठ हज़ार, किसी में अस्सी हज़ार है, लेकिन आप कॉलेज में डायरेक्ट कांटेक्ट करोगे, जैसे आपके चॉइस फिलिंग में राउंड में आपने पार्टिसिपेट नहीं लिया है, उससे पहले आपको कॉलेज में, जिस कॉलेज में आपको लेना है पास के कोई भी कॉलेज में, लेकिन आपके मान लो कि परसेंटेज है, मेरिट रैंक वो अच्छे है, आप उसमें चॉइस फिलिंग करते हो, आपको गवर्नमेंट में मिल ही जाता है, तो आप प्राइवेट कॉलेज, कॉलेज में नहीं जाना चाहते हैं तो वो, वो बात अलग है। लेकिन जो प्राइवेट कॉलेजेस में जाना चाहते हैं जिसके मार्क्स कम है, तो प्राइवेट कॉलेजेस में आप कांटेक्ट करो। उस इसमें जो भी फीस दिखाई गई है ना, तो उससे वो फीस कम ही होगी। आप वहाँ पे जाओ कि मुझे, अ, मुझे इतना डिस्काउंट चाहिए, मुझे, अ, टेन परसेंट डिस्काउंट दो, मुझे पंद्रह परसेंट दो, वहाँ पे पहले से हो गई, क्योंकि वहाँ पे ये जो एडमिशन की जो प्रोसेस चालू होती है तो स्टार्टिंग में वो इतनी फीस है वो कम ही लेते हैं, मतलब कि उनको आपको डिस्काउंट देते हैं एडमिशन के बेस पर कि हम बच्चे लेंगे।
तो सबसे पहले मैं आपको ये गाइड करूँगा कि ये जो फैसिलिटीज़ है वो फैसिलिटी देख के आप वहाँ पे एडमिशन लो। घर से आप अगर घर से दूर हो तो प्राइवेट गवर्नमेंट कॉलेज में भी लोगे तो भी चलेगा, लेकिन घर से घर से पास में अगर कोई भी प्राइवेट कॉलेज है तो वो आप चूज़ करो। लेकिन प्राइवेट कॉलेजेस में भी आप अगर चूज़ कर रहे हैं कोई भी कॉलेज तो मुझे मैसेज करो कि ये कॉलेजेस के अंडर कौन सी फैसिलिटीज़ है। मैंने आपको प्लेसमेंट के regarding मैंने आपको सब बताया कि कौन सी कॉलेज, कौन सी कौन सी कॉलेज में प्लेसमेंट मिलता है। और मैं आपको ये भी बताऊंगा कि इसमें कॉलेज में कॉलेजेस में फ़ीस ज़्यादा है, लेकिन ये प्लेसमेंट आपको मिलेगा तो उसका जो प्लेसमेंट का कितना पैकेज रहेगा, तो ये भी आप जो अगर आप एडमिशन लोगे तो आपका दो से दो से तीन साल में वो जितना भी आपके लोन होगा तो वो कवर भी हो सकता है। और आपको स्कीम भी है, स्कॉलरशिप भी मिलती है। तो स्कॉलरशिप किस बेस पर मिलेगी ये भी मैं आपको वीडियो में बताऊंगा, लेकिन वीडियो में आप बने रहिए। ये जो d2d की जो सीरीज मैंने चालू की है, सेकंड वीडियो है, जो थर्ड वीडियो भी आने वाली है कट ऑफ के ऊपर के कौन से कॉलेज में कौन से कट ऑफ रहेगी, कौन सी कट ऑफ थी पिछले साल में। तो इसके बारे में आप जो अपने ये जो चैनल है, चैनल चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको वीडियो मिलता रहे। और मैं आपको ये जानकारी बताऊंगा कि आपको कौन सी कॉलेज के अंदर आपको कोई भी किसी में लेना हो, कोई भी ब्रांच के अंदर कोई भी कॉलेज में एडमिशन, तो आप कमेंट सेक्शन में बताना या मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज करना। अगर मैं कमेंट सेक्शन में आपको रिप्लाई ना दूँ तो, तो मैं आपको गाइड करूंगा कि कैसे आप कर सकते हो। और मैं आपको ये भी बताऊंगा कि जिसकी फाइनेंशियल कंडीशन वीक है और वो डिप्लोमा के बाद जॉब करना चाहता है और बाद में साथ में डिग्री भी करना चाहता है, तो उसके regarding भी आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज करना। मैं कमेंट सेक्शन में उसका आंसर नहीं दूंगा। इंस्टाग्राम पे मैसेज करना, मुझे फॉलो करना, ताकि उसके अंदर हूँ तो आपको जो भी है गाइडेंस दूंगा कि कैसे आप जिसकी फाइनेंशियल कंडीशन वीक है तो वो कैसे जॉब के साथ डिग्री भी कर सकते हैं। क्योंकि डिग्री कितनी इंपॉर्टेंट है इसके regarding भी मैंने लास्ट वीडियो मैंने बताया था, वो कमेंट मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे दूंगा, तो वो कितनी इंपॉर्टेंट है उसके बारे में आप वीडियो देखना। मेरे जितने भी वीडियो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है।